हेलो फ्रेंड्स मैंसे भी चंदर कमार्सिंग यह थेयरी अप मसीन का 19th पार्ट है लास्ट पार्ट में डिक्सक्राइब कोश्च नमबर 269 तक कोश्च नमबर 270 कर आप होरे साइकलोडल टूथ प्रोफाल जीरो होता है जीरो होता है ये आप धहन रखना है थो हम सब्सक्राइब के बारे में डिसेश्च कर लेते हैं साइक्लाइडल टूथ प्रोफाइल में हम यह जानते हैं कोई भी टूथ प्रोफाइल है जैसे मान लिजए कि यह आपका बेश सिर्कल है इसके उपर एक टूथ है टूथ का यह अपर पोर्शन इसको फेस बोलते हैं नीचे वाले को फ्लैंक बोलते हैं स cultura tooth profile में कि यह वाला जो है यह इस तरह का आपका Bitte this portion को इस पॉर्शन को हम लोग बोलते हैं Face और इस पॉपर्शन को बोलते हैं इसमें क्या होता है कि एक pitch line के cross इस circle का कोई भी point इस circle को अगर हम roll करवाते हैं इस direction में तो इसका एक point है वो point जैसे trace होता है तो locus of this point इस point को जो locus होगा जो path follow करेगा वो ऐसा follow करेगा और इस circle को अगर pitch line के across इस direction हम ले के जाते हैं तो वो इस तरह का follow करेगा इसको हम लोग बोलते हैं उपर के पोर्षन को बोलते हैं इपी साइक्लोईड और नीचे वाले पोर्षन को बोलते हैं हाइपो साइक्लोईड similar thing होता है कि pitch circle के case में अगर pitch circle यह है इस circle को अगर हम इस direction में लेके जाते हैं तो एक point जो है वो ऐसा shape point का जो locust होगा point इस तरह से travel करेगा यह जो point है वो इस तरह से travel करेगा और यहां पर यह इस circle को इस direction में लेके जाएंगे तो यह इस तरह का shape follow करेगा इसको हम लोग बोलते हैं face और इसको बोलते हैं flank face जो है आपका वो epicycloid और flank जो है वो hypocycloid के form का होता है तो थोड़ा सक इसको बारे में देखेंगे हैं तो cycloidal rag tooth profile messing with the pinion as shown in the figure this इस में क्या होता है कि अगर इस circle को हम इस direction में लेके जाते हैं on a straight line which is the pitch line जो straight line है वो pitch line है is the profile of the face of the cycloidal tooth and the curve generated below the pitch line by the point trolling the circle too is the flank इसको हम face बोलते हैं इसको हम लोग फ्लैंक बोलते हैं तो अगर यह है आपका base circle तो profile जो बना वो profile आपका ऐसा बना इस जैसा इसको उपर वाले को हम लोग बोलते हैं उपर वाले को face बोलते हैं नीचे वाले को flank बोलते हैं यह है आपका cycloidal tooth profile तो cycloidal tooth profile अगर है और दूसरा होता है involved tooth profile कैसे generate होता है तो वह हम लोग एक base circle ले लिए इसके उपर बहुत समान लिए धागा लापिटा हुआ है इस धागा को हम unknown करते हैं अगर तो वो और यह point को trace कर रहे हैं यह point यहां पर यह है अनोंड किये तो यह कुछ ऐसा धागा हो गया तो यह point जैस तरह travel गया इस तरह तो यह जो profile बना इसको बोलते हैं लोग involved profile involved profile draw करने के लिए हम करें क्या कि draw बेस चरकल सबसे पहले एक base circle draw करेंगे draw बेस चरकल divide the base circle quadrant को equal number of parts में divide करेंगे इसको equal number of parts में divide करेंगे इसके बाद हम लोग करना क्या है कि हर एक point से एक tangent draw करना है draw a tangent from one to six one to six हर एक point से जानतीजाu कट्ट हे हां इक हर एक point से एक tangent draw कर देना है मेरे को यह tangent draw होने के बाद जितना distance ये है मेरां o से लेकि 1 तक जितना distance आ ही तक उतना ही, काट लेना है, ओसे लेएकि 3 तक जितना पॉइंंट है, औस लेकि D तक उतना ही पॉइंट, इस तरह से काटते-काटते एक प्रोफाइल मेरे को जिनरेट होगा है, इस प्रोफाइल कोओश आगर बोलते हैं, इनवॉॉॉउट करगों, तो अगर ये तो इंट प्रोफाइल हमको इस तरह का देखने को मिल रहा है लेकिन अगर यह को अगर ये अगर कि involved profile में क्या होता है pressure angle जो होता है आपका constant होता है involved profile में pressure angle क्या होता है मेरा constant होता है being the angle made between the common tangent of the base circle base circle जो tangent होता है वो और common tangent at the pitch circle at the pitch point वो दोनों के बीज को angle होता है उसका हम लोग बोलते है pressure angle last class में भी discuss किये थे में लोग pressure angle के बारे में तो प्रेशर एंगल क्या होता है, common tangent, common tangent, line of action, लाइन या आफ तैंजेंट जो है, और line of action दोनों के बीच के जो एंगल होता है, उसी को हो लोगो बोलते है प्रेशर एंगल, प्रेशर एंगल जो होता है, जो क्या होता है, common tangent to the base circle, and the common tangent at the pitch point के बीच जो angle होता है वो pressure angle कहराता है pressure angle जो होता है वो constant होता है involved tooth profile में लेकिन cycle ideal tooth profile में यह constant नहीं होता है यह vary करता है pressure angle varies continuously being zero at the pitch point and maximum at the point of engagement and disengagement engagement और disengagement के समय जो आपका pressure angle रहेगा वो maximum रहेगा और zero रहेगा at the pitch point zero at the pitch point इसमें tooth profile में जो tooth profile होता है उसमें दो पार्ट होता है दो करव होता है एक होता है epicycloid और दूसरा होता है hypocycloid यह दो पार्ट होता है इसलिए इसका manufacturing भी तौह तफ हो जाता है the method of manufacturing is therefore more involved and leads to cost clear gear tooth gear tooth से कर इस हो काटना है हमको मतलब hopping के थूर अगर काटना है तो उसकी costlier हो जाता है in comparison to involved tooth profile involved tooth profile के comparison में यह costlier होता है लेकिन अगर involved tooth profile में काटना है तो उसको हम rack cutter के मदद से काट सकते है the tooth profile consists of a single curve in single involved curve and the rack cutter used to generating the profile of the straight teeth the rack cutter is cheaper and the method of manufacture is simpler this leads to the reduction of the cost of manufacture of involved tooth involved tooth profile का manufacturing cost आपका कम हो जाता है अब बात आता है यहाँ पर कि जो हम भी सीखे इसमें pressure angle क्या होता है involved tooth profile में pressure angle पर constant होता है throughout लेकिन cycloidal tooth profile में आपका जो pressure angle है वो varies करता है varies कैसे करता है तो starting में आपका maximum रहता है engagement के समय pressure angle maximum होता है और pitch point पे आपका zero होता है और end of the engagement में आपका pressure angle maximum होता है ease of manufacture इसको बनाना easy होता है इसको थोड़ा से difficult होता है center distance का अगर बात करें तो center distance do not require exact center distance में नहीं चाहिए हमको लेकिन इसमें हमको cycloidal tooth profile में हमको exact center distance हमको चाहिए next interference interference जो होता है involute tooth profile में आपको देखने को मिलता है interference लेकिन cycloidal tooth profile में interference आपको देखने को नहीं मिलता है interference के बारे में हम आगे में discuss करेंगे more detail में फिलाल के लिए आप यहां पर ध्यान रखें कि interference आपको cycloidal tooth profile में देखने को नहीं मिलता है और ऐसे भी आप देख रहे हैं कि जैसे कि मान लीजी यह base circle है आपका यह जो tooth profile आप बना है यह आपका involved tooth profile है तो यहाँ पर interference इसके मदद से यह जो nukela है नुkela के मदद से interference होने का chances बढ़ जाता है और cycloidal tooth profile में चुकि यह nukela नहीं होता है इसलिए interference होने का chances आपका reduce हो जाता है तो interference आप देखने को नहीं मिलता है cycloidal gear में लेकिन इसमें देखने को आपको मिलता है तो यहाँ पर जो question पूछा गया था for cycloidal tooth profile the pressure angle क्या होता है तो pressure angle at the commencement or engagement commencement of engagement के समय maximum होता है फिर वो pitch point पर वो 0 होता है और end of the engagement वो maximum होता है यह आपको ध्यान रखना है which is the false statement about the properties of involved profile involved profile के property में false statement कौन सा होता है first line है आपका the shape of the involved profile is dependent only on the dimension of the base circle तो यह सही बात है सही statement है इसमें पूछा गया strong statement क्या होता है इसमें यह first statement यह बोला गया the shape of the involved profile is dependent upon the dimension of the base circle base circle के dimension भी depend करता है base circle अगर छोटा होगा तो आपका जो involved profile बनेगा वो different होगा अगर बड़ा होगा base circle तो different होगा अगर बहुत बड़ा होगा base circle तो involved profile जो बनेगा वो straight line बनेगा तो यह हम लोग involved profile क्या होता है वो तो देख चुके फिला इसका कुछ प्रोपर्टी होगा प्रोपर्टी के बारे में तो डिस्ट करते है involved of a circle is not defined inside the base circle पहला बात की base circle के अंदर यह defined नहीं होता है अगर यह base circle है तो involved इसके बाहर ही defined होगा under base circle के अंदर यह defined नहीं है तो यह अगर involved profile है, तो उसके बahar होगा, base circle के बahar होगा होगा. दुस्ता बार आध is generating line is tangent to the base circle and normal to the involved. अब नॉर्ब पिजनुराइटे गोफथा जो line generate हुआ है, जो line यहाँ पर generate हुआ है, यह line is tangent to the base circle, involute पर जो line है, यह tangent to the base circle, base circle पर यह tangent होता है, and normal to the involute it generate normal to the involute that it generate next all the involute drawn from the same circle are alike अगर circle same है तो जितना भी involute है circle इतना ही बड़ा है तो जितना भी involute है सब सेम होगा सब एक जिस होगा लेकिन अगर but involute drawn from the circle of different radius अगर different radius का बात आ गया अगर बड़ा है और बड़ा है तो involute इसमें जो generate होगा सब इसमें जो generate होगा और इसमें जो generate होगा सब डिफरेंट होगा तो all involute drawn from the same circle are alike but involute drawn from the circle of different radii are different the greater the radius of the base circle base circle का जो radius है वो जितना बड़ा होगा flatter will be its involute involute उतना flatter होगा अगर यह जो circle है base circle है infinity यह straight line जो है यह एक base circle है अगर यह straight line अगर base circle है तो इसका radius जो होगा वो infinity होगा तो यह एक ऐसा base circle है जिसका radius infinity है तो radius अगर infinity है तो यहाँ पर जो involved generate होगा वो involute straight line ही generate होगा वो involute कैसे generate होगा straight line generate होगा तो यह involute straight line generate होगा कह रहा है कि the greater the radius of the base circle, the flatter width will be its involute. The involute becomes a straight line. Involute जो होगा, a straight line होगा for the base circle of infinite radius. Base circle of infinite radius, वैसा base circle, जिसका radius infinite है, उस पर जो involute develop होगा, वो एक straight line होगा. यहाँ पर, the shape of the involute solely determined by the diameter of the base circle. Shape जो होता है, involute का, वो solely determined by the dimension of the base circle. Hence, that center distance, center distance between, center distance can be changed without affecting the motion transmitted. center distance में change हो सकता है. Center distance में change कर सकते हैं. दोनों gear का center distance में change किया जा सकता है. लेकिन उस चेंज करने से भी motion transmitted effect नहीं पहुचाएगा. तो अगर हम लॉटें, first line में बोल रहा है, the shape of the involved profile is dependent only on the diamonds of the base circle. यह सही statement है. next, हम option number C देखते है. Involute is the only tooth form that is not sensitive to the center distance of their base circle. यह भी सही अभी देख चुके center distance पो depend नहीं करता है. लेकिन cycloidal tooth profile जो हता है, center distance पो depend करता है. तो involute में center distance पो depend नहीं करता है. next, the basic rake of the involved tooth profile has a straight line, यह भी देख चुके अभी. next, involved profile is generated by the locus of the point on a thread, unwound on the cylinder. एक cylinder पर से, एक thread को unwound कर रहे हैं, मतलोग खोल रहे हैं. यह thread लपेटा हुआ है, यह thread को हम खोल रहे हैं. तो thread कुछ दिर में ऐसा हो जाएगा, फिर और खोलेंगे तो ऐसा खोलेंगा, और खोलेंगे तो ऐसा खोलेंगा, तो यह जो point वो trace करेंगे, तो यह point अभी यहाँ था, यह point यहाँ पहुँच जाएगा, यह point यहाँ पहुच जाएगा, तो यह जो profile generate हुआ, इस profile को हम बोलते हैं involved profile. यह भी से इस statement है. हम लोग यह पहले भी पढ़ चुके हैं, कि angular velocity का जो ratio है, omega 2 by omega 1 is equal to T1 by T2, और यतना ज़्याद़ टीथ होगा, उतना ही radius R1 by R2, तो R1 by R2, तो कहने का मतलब यहाँ पर है, कि जो 2 यहाँ पर है, और R2 यहाँ पर है, तो यह इसका inversely proportional है, not directly proportional, तो angular velocity ratio when two involved are missed is directly proportional to the size of the base circle, directly proportional नहीं है, यह inversely proportional है, inversely related है, omega 2 radius के साथ या diameter के साथ inversely related है, तो हम यहाँ से यह कहेंगे, कि जो angular velocity होता है, वो inversely related है, that means यहाँ पर लिखा हो directly proportional है, that means this is the wrong statement, आप से false statement पूछा जा रहा है, that means this is, next is gear train, gear train in which the first and the last gear are on the same axis, यह बहुत ही common question है, बहुत बार पूछा गया है, आपको simple gear train पता होगा, compound gear train पता होगा, epicyclic gear train पता होगा, अब यह बात आता है, कि जब gear train, वो ऐसा gear train, जिसमें first gear and the last gear are on the same axis, around the same axis, तो उसको हम बोलते है, reverted gear train, यह बहुत ही common question है, बहुत बार पूछा गया है, reverted gear train, first gear and the last gear, दोनों का दोनों same axis में होना चाहिए, एक ही axis में होना चाहिए, तो वो reverted gear train में होना चाहिए, एक ही set पे नहीं, एक ही axis पे, first gear and last gear, तो उसको बोलते हैं हम लोग, reverted gear train, तो और reverted gear train के बारे में discuss करते हैं, और बागे simple gear train, और compound gear train, और epicyclic gear train को आगे में discuss करेंगे हम लोग, फिलाल के लिए, आप यहाँ नोटिस कीजिए, यहाँ पर एक gear यह है, यह gear, यह gear number one मान के चलिए आप, this is gear number one, this is the gear number two, this is the gear number three, और this is the gear number four, इसमें, अगर एक shaft पे, एक shaft पे, एक से ज़्यादा gear mounted है, तो उसको बोलेंगे compound gear train, मतलो इस shaft पे, इस shaft पे, दो gear mounted है, दो number और तीन number, इसी shaft पे, इसी shaft पे, दो number ही mounted है, और तीन number ही mounted है, तो इसको बोलेंगे compound gear train, एक shaft पे अगर एक ही gear mounted है, है तो इसको बोलेंगे हमμεंग लोग simple gear train तो एक shaft Scholars 3 जो है compound gear train के अंतर गताता है अब बोल रहा है कि input and output मतलब कि जो first gear है and last gear और on the same axis same axis में अगर होगा तब क्या होगा तो यहां पर मान लीजिए this is the first gear train यहां से motion transmit for 2 में गया 2 move किया तो 3 भी move करेगा और 3 move करेगा तो 4 भी move करेगा इसको बोलते हैं रिवर्टेद gear train फिया जो क्या यहां dotted line से इस तील दिखायाँ गया क्योंकि यह जो gear है और जो gear है एक sap पे नहीं है जोनों अलगा sap पर है लेकिन axis दोनों का same है तो इसको और बोलते हैं simple gear train कि इसको कहेंगे एक sap में एक ही gear अगर grounded है तो तो उसको simple gear train पोलेंगे, एक से जदा gear mounted उसको compound gear train पोलेंगे और अगर input, input gear and output gear, मतलो first gear and last gear are on the same axis तो उसको पोलेंगे reverted gear train तो reverted gear train क्या होता है, when the axis of the first gear and the last gear are co-axial then it is known as reverted gear train, उसको उसको क्या बोलेंगे reverted gear train ने कोशन मुआ 273, in involute teeth, normal to the involute is tangent 2, normal to the involute is tangent 2 the base circle, देख्ले तेन सको यहांचोपार आपुक्सटिती लिए। है यह आपका टूथप्रोफवैल है यह टूथप्रोफैल इधर है इसको थोड़ा बढ़ा करते हैं यह टूथप्रोफैल आपका और यह टूथप्रोफैल यहाँ तो लाइन और अफ एक्ष। जो लगेगा वह इस दैश मिलेगा this is the line of action यह tooth profile है मतलब ऐसा दिखेगा tooth एक tooth पूरा और यह tooth पूरा ऐसा दिखेगा तो line of action जो है this is the line of action and line of tangent this is the line of tangent at the pitch point तो line of action और line of tangent के बीच का जो angle है इस angle को आम लोग बोलते हैं pressure angle तो line of action जो होता है जो normal tooth involved involved पे जो normal है और line of action यह यह line of action किस पे tangent है तो यह base circle पे tangent है यह base circle है मेरा base circle पे tangent है यह base circle पे tangent है pressure angle between the common normal जोगो हम आब बोल रहे है makes with a common tangent to the two pitch circle that means tt it is usually between 14.5 degree to 20 degree pressure angle is always constant for involved profile for involved profile के लिए यह constant होता है वो always constant होता है अगर कोई दो gear है तो अनों को इसका pressure angle जो है वो 14.5 degree है या फिर 20 degree पहले आपका 20 degree चलता था आज के देट में 14.5 degree चलता है तो involved tooth profile के case में यह constant होता है pressure angle का value but in the case of cycloidal tooth profile में इसका value change करता है starting में maximum रहता है pitch point पे 0 होता है last में end of engagement पे maximum होता है तो आपसे पूछा यह गया है तो normal to the involved profile में जो normal है यह जो normal है वो किस पर tangent है तो वो base circle पर tangent है next है the minimum number of teeth on a gear with 14.5 degree pressure angle विल भी कितना होगा तो यह question में थोड़ा सा कुछ problem है क्या problem है कि इसमें आपको लिखना चाहिए किस तरह का gear का arrangement है rack and pinion है या फिर simple do gear है दोनों ही case में आपका minimum number of teeth जो है वो different होगा for avoiding interference तो minimum number of tooth for avoiding interference interference को avoid करने के लिए कितना number of minimum number of tooth होना चाहिए वो आप पूछा गया है तो इस particular case में जब 14.5 degree pressure angle है तो minimum number of tooth कितना होना चाहिए तो इसके बार में थोड़ा से minimum number of tooth कितना होना चाहिए उसके बार में थोड़ा डिसक्स कर लगते हैं हम लोग इसके पर डिसक्स करते हैं interference होता क्या हो undercutting होता क्या interference and undercutting suppose कीजिए this is my base circle एक base circle ये है इस base circle का involved profile ये है ये आपका involved profile है suppose कोई दूसरा gear है ये gear का नाम हो 1 दिए कोई दूसरा gear कहीं इधर कहीं दूसरा gear है इधर इस side कहीं दूसरा gear है उसका जो है involved profile ये है ये involved profile अगर यहां अंदर आता है जब ये rotate कर रहा है ये rotate कर रहा है anti-clockwise कर रहा है clockwise तो इसका टूथ होता है वो इसके बेज सर्क्ल के अंदर कर चला जाए нос Coming लिए पोर्शन पेसर क्ली इस को लोनों की लड़ी तो इसको इस टूथ को इंटरफेर कर रहा इसको avoid करने के लिए कितना number of minimum number of teeth हो वो जरूरी है कि कितना minimum number of tooth हो ताकि मेरे पार interference नहीं हो तो उसके बारे में फिलाल बात में बात करेंगे फिलाल interference इसको कहते है involved profile exists only outside the base circle अगर यह base circle है तो involved profile जो होता है exist only outside the base circle base circle के बाहर वो exist करता है यह हम पहले भी देखें suppose we use very few number of teeth suppose किजिए कि हम लोग यूज़ कर रहे हैं बहुत ही few number of teeth बहुत ही कम teeth यूज़ कर रहे है on a gear and the teeth size is very big teeth का जो size हो बहुत ही बड़ा है then it may so happen that the addendum circle of the mating gear gets into the base circle of other gear तो chances है कि addendum circle of the mating gear यह addendum circle अगर इसका tooth profile यह है तो इसका जो addendum circle है यह अगर addendum circle है इसका वो base circle of the another gear another gear के base circle के अंदर चला जाएगा इस base circle के अंदर चला जाएगा hence one can extend the involute of the gear 1 inside the base circle then interference happens और अगर क्या होता है कोई अगर इस involute को extend कर दे inside the base circle तो interference होने का chance यह tooth जो है इस tooth के साथ interfere कर जाएगा interference का chances हो जाएगा interference होता क्या है addendum circle gets into the base circle of other gear addendum जो है addendum circle of one gear gets into the base circle of other gear other gear के base circle में चला जाएगा तो उसको गोलते हैं तो interference we are avoiding the interference हम लोग यह चाहते हैं कि interference नहीं हो by undercutting the tooth of the gear one gear one को undercutting the tooth inside the base circle base circle में यह interference नहीं हो तो हम क्या करेंगे यहां से कुछ material को यहां से scoop out कर देंगे यहां से कुछ material को निकाल देंगे वो वीकें हो जाएगा तो प्रोपर सॉलीशन क्या है उसका तो अवाइडिंग इंटर्फेरेंस ensuring some minimum number of teeth of the gear interference को avoid करने के लिए हम लोग यह कोसिस करेंगे कि minimum number of tooth कितना होना चाहिए उससे कम अगर हो जाएगा उससे कम tooth कर देंगा तो interference हो जाएगा तो कम से कम minimum कितना number of tooth हो ताकि interference ना हो तो अब heading है मेरे पास minimum number of tooth to avoid interference interference को avoid करने के लिए कितना minimum number of tooth होना चाहिए to transmit angular velocity ratio angular velocity ratio lambda transmit 1 जिए मों करना है तो omega 2 by omega 1 is less than or equal to 1 अगर omega 1 बराबर omega 2 दोनों same angular velocity से rotate कर रहा है that means this ratio is equal to 1 मतलों जितना velocity input में दिये है उतना ही velocity मेरे को output में मिला तो इसका जो ratio है वो ratio हमेशा less than 1 और 1 के बराबर होता है less than 1 क्योंकि आप जो velocity अब दे रहे हो omega 1 वो हमेशा greater than omega 2 होता है क्योंकि जो आप input velocity बहुत जादा दे रहे हो कुछ losses होगा तो omega 2 तो अपर कम ही होगा that way omega 2 by omega 1 का अगर magnitude का बात करें तो omega 2 by omega 1 always less than or equal to 1 lambda जो हो है यहाँ पर angular velocity ratio जो हम लेमडा बोल रहे हैं यहाँ पर angular velocity ratio जो होता है omega 2 by omega 1 के बराबर होता और इस ratio यह equal to t1 by t2 और t1 जितना ज्यादा टीथ होगा उसका radius rp1 by rp2 radius of p circle 1 by radius of p circle 2 के बराबर होगा तो यहाँ पर ध्यान यह दिनाय की बहुत ही important relation है omega 2 यह t1 r1 omega 1 t2 r2 op1 o1p o2p rp1 rp2 क्या है o1p op2 यहाँ पर यह आपका base circle है यह आपका pitch circle है this is the base circle this is the pitch circle this is the base circle this is the pitch circle this is the pitch point यह आपका pitch point है यह line of action है मेरा यह line of action है इस pitch circle पे यह यानि base circle पे जो tooth है वो tooth का addendum circle अगर हम ड्रॉ करें तो this is the addendum circle this is the addendum circle और इस base circle पे जो tooth है उसका addendum circle आपका यह है आपका यह addendum circle है तो यह जो point है यह point AP और यह point जो BP यह AP जो है वो देखने में छोटा लग रहा है और BP जो है वो देखने में बड़ा लग रहा है क्योंकि आप इसका size बड़ा है इसका size छोटा है तो यहाँ पर यह जो चीज़ है AP is lower than BP इसका मतलब यह है कि इसका tooth जो है इसका tooth जो है वो easily आसानी से बहुत जल्दी यहाँ पर इसके base circle में चला जाएगा तो हम कहिए सकते हैं कि AP is less than BP, that means इसका मतलब यह है कि AP जो यह वाला distance है वो BP से छोटा है इसका मतलब यह है कि interference first occur at the pinion, interference इसमें होगा, pinion, pinion छोटे वाले को कहते हैं और बड़े वाले को आप gear बोल सकते हो तो interference first occur at the pinion, interference first कहां occur होगा, at the pinion में होगा अब फ्रस इसको फ्रस गौर करें हैं, तो यह है आपका O2 और यह है O1, यहाँ से लेकर कि यहाँ तक center distance, center distance यह O1P, O1P with this radius, radius of this pitch circle, O2P with radius of this pitch circle, यहाँ से यहाँ तक हम इसको मिला दिये यह आपका common normal हो गया, आप common normal, common tangent at the pitch point, कि बीज यो angle बनता है उसको बोलते हैं प्रेशर अंगल, यह प्रेशर अंगल कितना फाई है, प्रेशर अंगल फाई है आपका, इस triangle से, यह जो triangle दीख रहा है, यह triangle में cosine law हम लोगाएंगे, तो cosine law लगाएंगे, तो यह पूरा angle कितना हो जाएगा, यह पूरा angle, तो यहाँ से यहाँ तक 90 degree और प्लस यह फाई, 90 degree प्लस फाई, तो cosine law बोलता है, O2 A का स्क्वाइर इस इक्वाल टो O2 P का स्क्वाइर प्लस A P का स्क्वाइर, O2 P का स्क्वाइर, प्लस A P का स्क्वाइर, मैनस 2 O2 P, O2 P, into A P, 2 O2 P, into A P, cos of this angle, angle between them, angle between them, cos of 90 plus 5, cos of 90 plus 5, cos of 90 plus 5, is equal to minus sin 5, तो minus sin 5, minus minus plus, तो यहाँ प्लस हो गया, sin 5, O2 P square, plus A P square, 2 O2 P, into A P, जैसा उपर है, वैसा ही नीचे, एक बात और यहाँ पर, A P जो है, A P जो है, वो कितना होगा, this A P, इस से हम देखें, this A P is equal to O 1 P, O 1 P, sin 5, O 1 P sin 5, A P is equal to O 1 P sin 5, क्योंकि यह right angle triangle है, यह आपका right angle triangle है, तो A P is equal to O 1 P sin 5, तो A P is equal to O 1 P sin 5, इसका square तो इसका भी square, प्लस 2 O 2 P इन्टू O 1 P sin 5 एपी यहां भी है तो O 1 P sin 5 और sin 5 पहले से sin square 5 यहां से यह पहुँचा यहां से हम यह देखे लेम्डा इस इक्वल टू O 1 P by O 2 P O 1 P क्या है R P 1 O 2 P क्या है R P 2 तो यहां से O 2 P को अगर हम बाहर निकाल लिए O 2 P को अगर हम बाहर निकाल लिए O 2 P की square square बाहर निकाल लिए तो यहां बचके मेरे को 1 यहां जो मिलेगा O 1 P by O 2 P का square O 1 P by O 2 P जो भी है वो लेम्डा के बराबर है तो लेम्डा square sin square 5 फिर यहाँ 2 lambda sin square 5 के बराबर मिला O to A is equal to this much इसका square था square is set गया तो root में convert होगा now addendum addendum का अगर हम बात करें addendum A addendum A कितना होगा addendum A तो यहाँ से लेकर कि यहाँ तक O to A में से यह चीज़ जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक यह हम घटा दें मतलब O to P घटा दें तो this addendum यह जो पोर्शन मिलेगा तो addendum is equal to O to A minus O to P O to A minus O to P O to A अभी भी निकला मेरा O to A is equal to this much और O to P minus कर देंगे तो हमको addendum मिल जाएगा addendum मेरे को मिला this much addendum is equal to this much addendum is always expressed as a fraction of a module module का fraction के रूपने हम पहले भी पर चुक है addendum is equal to 1.25 module या addendum is equal to one module तो यह आगे मेरे को आया this much fraction into module is equal to this much and module is equal to module हम क्या पढ़े है module पढ़े है diameter of the P circle by number of teeth diameter of the P circle क्या हो जाएगा 2 into O2P by T2 2 into O2P by T2 तो fraction into module module के जगा पर 2 into O2P by T2 रख देंगे और बाकी right side जो है वैसा ही रख देंगे O2P O2P cancel हो जाएगा यहाँ से T2 मेरे को मिला T2 is equal to this much यहाँ से T2 मेरे को मिला this much हमको minimum number of teeth on the pinion चाहिए तो हमको minimum number of teeth on the pinion चाहिए that means हमको T1 चाहिए तो हम लोग पहले पर पढ़ चुके है कि lambda is equal to lambda is equal to T1 by T2 lambda is equal to T1 by T2 तो T1 is equal to T2 into lambda T2 मेरे को निकल गया मेरे को तो T1 is equal to T2 into lambda T1 is equal to T2 into lambda तो T1 केतना हो जाएगा lambda into T2 को जो ही value आया वो यहाँ रख देंगे तो this is the minimum number of tooth for avoiding the interference यह जो T1 है यह जो T1 है जो भी T1 यह T1 minimum आया जो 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 होना चाहिए वो इस minimum number of teeth से ज़्यादा होना चाहिए ताकि interference will be avoided T1 T1 मतलब number of tooth on the pinion or gear must be greater than the T1 minimum this minimum number of tooth से ज़्यादा होना चाहिए so that the interference can be avoided normally जो fraction होता है fraction को हम लोग 1 मान के चलते हैं तो fraction जहां कहें भी है वहाँ 1 मान के चलते हैं लोग this is minimum number of tooth for avoiding the interference now अब बात करते है rack and pinion के case में rack and pinion के case में same formula applicable नहीं होगा जो formula भी minimum number of tooth वो formula हम लोग rack and pinion के लिए यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि हम लोग जानते हैं lambda is equal to lambda is equal to omega 2 by omega 1 is equal to t1 by t2 is equal to rp1 by rp2 तो अब rack जो है opinion जो है rack के पास तो angular velocity है ही नहीं rack के पास angular velocity में पास है ही नहीं मतलो rack जो है तो तो state line में translatory motion में रहेगा ना तो omega 1 और omega 2 क्या है omega 2 और omega 1 जो है वो आपका angular velocity है तो angular velocity हाँ पर omega 2 by omega 1 कहते है angular velocity of rack की 0 because rack have the only translation motion rack के पास सी पॉसी ट्रांसलेशन motion होता है तो जो t1 होगा minimum number of tooth जो हम निकाल ले थे अब ये भी minimum number of tooth for avoiding the interference इसमें lambda जहां कहीं भी है lambda omega 2 by omega 1 है जो भी omega 2 को एक rack मान लेते हैं rack का पहल जोटी तो वो 0 मिला तो lambda जहां जहां है वहाँ बहाँ 0 आप पूट करोगे तो यहां से number of tooth जो मिलेगा 0 upon 0 मिलेगा 0 upon 0 यहां पर lambda 0 में that means पूरा 0 यहां 1 minus 1 0 और उपर lambda है 0 that means जो number of tooth जो है मिला 0 by 0 तो अगर rack और pinion के केस में जो number of tooth मिला N1 के जहां T1 यहां पो जहां भी N1 है वहां T1 T1 जो है वो क्या मिल रहा है वो 0 by 0 मिल रहा है that means इसको कैसे apply करें इसको apply करने के लिए हम लोग क्या करेंगे जो lambda है वो 0 के बराबर नहीं करेंगे हम lambda पूर tending to 0 करेंगे और limit apply करेंगे तो हमको वो condition देगा कि कब कब interference avoid होगा that means minimum number of tooth for avoiding interference in case of rack and pinion rack and pinion case में आप करो क्या इसमें lambda by t1 minimum 0 by 0 आ रहा है तो हम क्या करेंगे जो एब फॉर्मूला बेपस था minimum number of tooth for avoiding the interference उसको हम differentiate करेंगे numerator and denominator with respect to lambda जो भी हमको मिलेगा उसमें lambda के जगह पर हम 0 put करेंगे तो उपर differentiate किए तो मिला 2f नीचे differentiate किए that means this much हमको मिला इसमें lambda के जगह पर जो इतना करने के बाद differentiate करने के बाद इतना है मेरे पास इसमें lambda के जगह हम 0 put करेंगे तो finally जो number of teeth minimum number of teeth for avoiding the interference is equal to 2f by sin square 5 2f by sin square 5 अब जो question हम से पूछाई गया है कि minimum number of tooth आप निकालिए for avoiding the interference तो किस case में? gear के केस में या फिर rack and pinion के केस में अगर gear के केस में तो हम लोग ये formula यूज करेंगे minimum number of tooth for avoiding the interference और rack and pinion के केस में अगर यूज करना है that means ये formula यूज करेंगे 2f by sin square 5 तो ये लिखना question है बहुत ही ज़रूरी है कि किस case में आप से पूछाई गया है यहाँ पर मान लीजिए कि हम निकालें इसको solve किये फोर gear के केस में gear के केस में minimum number of tooth for avoiding the interference ये formula मेरे पास आया इस formula में fraction के जगा 1 रखे और lambda के जगा 1 रखे that means omega 1 बराबर omega 2 that means lambda is equal to 1 पूट किये तो जो मेरे पान minimum number of tooth जो मिला that means 22 या 23 23 tooth हमको मिला for avoiding the interference but in case of rack and pinion case में minimum number of tooth अगर निकालने कोशी करें for the pressure angle 14.5 degree 14.5 degree pressure angle case में यहाँ भी 14.5 degree ही पूट किये तब जाकर के मेरे को यह मिला यहाँ भी 14.5 degree ही पूट करेंगे तो यह मेरे को मिला वो 32 मिला यहाँ पर 2F by sin square 5 तो यह लिखना बहुत जरूरी है कि किस case में आपका minimum number of tooth पूछा जा रहा है for avoiding the interference तो अगर rack and pinion एक case में तो simple formula है 2F by sin square 5 वो यहाँ कितना 32 अब यहाँ पर अगर आप याद अपना चाहते हैं कि minimum number of tooth कितना होना चाहिए for avoiding the interference तो gear rack rack के लिए कितना 45,5 degree pressure angle के लिए 32 जो कि हम दो निकला और equal gear के case में equal gear के case में minimum number of tooth gear के case में 23 यह मेरे को निकला प्रिशर एंगल चेंज करेंगे तो आपका minimum number of tooth भी change होगा दोनों ही case में याद भी रखते हो याद भी रखते हो याद फिर आप formula से आप निकाल भी सकते हो यहाँ पर इन जो लिखा हुआ हो number of teeth को लिखा हुआ है हम लोग T यूज किये थे तो minimum number of tooth for the gear with 14.5 degree pressure angle will be 32 32 23 नहीं है इसमें कहीं 32 नहीं होगा next meter gear is used for meter gear का use क्यों करते है meter gear होता क्या है तो meter gear एक खास तरह का bevel gear होता है bevel gear और equal size bevel gear का size क्या होगा equal होगा तो उसको meter gear बोलते है meter gear जो है यह आपका meter gear meter gear are the mating bevel gear with equal number of teeth with equal number of teeth with equal number of teeth with the axis at right angle इसमें इसका axis और इसका axis right angle पर दोनों इसकों intersect करेगा these gear are used to transmit power around 90 degree corner 90 degree corner में power गो transmit करने के लिए ऐसा gear का use करते हैं meter gear is shown in the figure figure में दिखाया गया है meter gear एक दुस्ते को इसकों intersect कर रहा है number of teeth तोनों में सेम है दोनों का velocity भी सेम होगा omega 2 by omega 1 is equal to t1 by t2 that means t1 और t2 दोनों सेम है that means omega 1 by omega 2 भी सेम ही होगा that means हम कर सकते है meter gear के बारे में थोड़ा सा when two identical beaver gear are monitored on shaft that are intersecting at right angle they are called meter gear as shown in the figure identical gear मतलब एक जैसा gear होगा चाहिए gear का size होगा और दोनों का सेम होगा तो उसकों बोलते है meter gear इसमें अगर यह भी यह आप देख लिए अगर transmitting motion between intersecting shaft तो आप लाएगा यह सही है लेकिन ज़्यादा ज़्यादा accurate है equal speed क्योंकि number of teeth अगर equal है तो हम जानते हैं omega 2 by omega 1 is equal to t1 by t2 अगर t1 equal है तो t1 और t2 दोनों equal है that means this is equal to 1 that means omega 1 बराबर omega 2 that means equal speed equal speed के case में आप meter gear use करते हो ठीक है वो 90 degree पे intersecting shaft रहता है लेकिन उससे ज़्यादा बेटर है आपका ज़्यादा accurate है equal speed next the difference between addendum and addendum is known as clearance यह हम पहले भी discuss कर चुके थे addendum और addendum की बीच का वो difference होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं उसको बोलते हैं हम लोग clearance जैसे कि मैं देख रहे हैं कि this is the addendum circle of one gear this is the addendum now this is the addendum this is the addendum of other circle addendum of other यह addendum अगर यह tooth है दूसरा बेसरकल के tooth है तो this is the addendum and this is the addendum यह addendum और यह addendum के बीच का वो difference है मतलो यह addendum और यह addendum के बीच का वो difference है इसको बोलते हैं clearance यह clearance ने question बर 277 larger pressure angle result in pressure angle अगर ज्यादा होगा तो क्या होगा pressure angle कम होगा तो क्या होगा यहाँ पुछा गया larger pressure angle होगा तो क्या होगा कह रहा है for the lower pressure angle gives a higher contact ratio contact ratio paradises किये हैं हम लोग प्रेशर angle अगर कम है तो हमको contact ratio ज्यादा देगा contact ratio ज्यादा देट तक contact में रहेगा और ज्यादा data contact में रहेगा इसका मतलब quieter operation operation जो होगा वो noisy नहीं होगा quieter होगा और वो reduced wear wear कम होगा अगर pressure angle कम होगा तो wear कम होगा और quiet होगा operation जो होगा quieter होगा लेकिन for larger pressure angle result in the tooth which are broader at the base and hence stronger in the bending stronger in bending and hence are stronger in bending तो कहने का मतलब है कि for a given circular piece the larger pressure angle result the teeth which are broader at the base base बड़ा होगा pressure angle जो बड़ा तो base आपका बहुत ब्रॉड होगा बहुत ब्रॉड होगा और वो stronger होगा इन बेंडिंग में लेकिन अगर आपका lower pressure angle होगा that means आपका जो contact ratio होगा वो आपका ज्यादर हैगा that means quieter of the operation and smooth operation होगा तो आप कोजी ध्यान रखना है larger pressure angle that means wider base and stronger teeth wider base and stronger teeth the next question of 28 the contact ratio of or engagement factor contact ratio या engagement factor in case of gear gear का contact ratio जो होता है वो होता है 1.3 से लेकर 1.5 तक generally ही होता है तो यह होता क्या है इसके बार में पहले बुद डिसस किये हैं हम लोग फ़रा से एक बार फिर देख लेते हैं contact ratio, contact ratio क्या बताता है number of pair of teeth in contact कितना pair of teeth contact में है यह contact ratio indicate करवाता है यह होता है length of arc of contact by circular peach formula आप डिराइब कर चुके थे contact ratio is equal to this much generally contact ratio कम से कम जो होगा वो 1 होगा minimum और contact ratio 1 से लेकर 2 के बीच लाइक करता है if the contact ratio is 1.6, 1.6 contact ratio का मतलब यह होता है that means one pair of teeth is always in contact एक pair of teeth तो contact में है और दूसरे teeth का second pair is in contact for 60% of time 60% of time second teeth contact में रहता है मतलब एक pair of teeth contact में है और दूसरे का 60% contact में है तो इसको बोलते हैं हम लोग contact ratio contact ratio generally 1 से 2 के बीच ही लाइक करता है तो अगो 1.6 है इसका मतलब यह है कि one pair of teeth always in contact and the second pair is in contact for 60% of time larger the contact ratio more quietly the gear will be operate जितना ज़्याद the contact ratio होगा gear उतना quietly operate होगा that means noise कम होगा तो यह जिनरली होता है 1.3 से लेके 1.5 तक next which of the following is not the gear of non-parallel non-intersecting not not का मतलब not मतलब parallel और intersecting parallel and intersecting अगर parallel है तो यह दूने को एक दूसरे को intersect कर भें नहीं करेगा तरह में question थोड़ा से confusing है थोड़ा से इसको गौर से देख लीजेगा not नहीं लिखता तो तब तो आप इसमें और हम गेर मार सकते थे हेलिकल गेर क्रॉस गेर भी होता मतलब इस्पार्यल गेर जो भी होता है वो intersecting and not intersecting and non-parallel होता है इस question में question में प्रोलिम है इसको थोड़ा सब देख लीजेगा next the product of circular pitch and diameter pitch is equal to circular pitch and diameter pitch का जो product होता हो पाई के बराबर होता है यह discuss कर चुक है हम लोग पहले which is a false statement about the cycloidal gear cycleidal gear के case में कौन सा false statement है तो cycloidal gear के case में interference exist करता है तो cycloidal में interference exist नहीं करता है तो यह false statement है आपका cycloidal में no interference interference नहीं होता है we will gear have their teeth तो उसका teeth कैसे होता है intersecting shaft के case में bevel gear जो होता है when the shaft are intersecting each other and coplanar the bevel gears are used to transmit the power bevel gears have the shape of turn-kitted cone the size of the gear tooth decreases towards the apex of the cone tooth का size है यहाँ पर ज्यादा है यहाँ पर कम है तो उसका shape जो होता है कोन जैसा होता है bevel gear यह एक bevel gear यह दोनों एक दूसे और anti-degree पर कट कर रहा है यहाँ से power transmit हो रहा है यहाँ bevel gear are used for the shaft which are at right angle to each other however the angle may be less than 90 degree कभी तो इंगल जो होता है वो 90 degree से कम भी होता है the teeth of the bevel gear can cut straight या curve teeth जो होता है वो straight भी कटा होता है या curve भी होता है या spiral curve या spiral भी होता है straight teeth bevel gear is used for low speed low speed के लिए जो होता है straight tooth और अगर high speed application के लिए curve tooth यूज होता है तो यह आपको ध्यान रखना bevel gear में दोनों तरह का tooth कटा होता है आपका straight यहाँ पर तो straight है link कभी कभी हो वो inclined fashion में spiral form में भी होता है तो अगर वो straight है that means low speed के लिए low speed के लिए straight का जरूत पड़ता है और high speed के लिए वो उसका जो है curve से ज्यादा यूज़फूल है तो विएल गेर आप देर टीथ इस्टेट भी होता है inkline भी होता है curve over the rim will भी होता है तो कौन से सही स्टेट्मेंट है तो सबसे ज्यादा accurate जो है वो cut on the surface of the first of cone option number D ज्यादा accurate है cone format का होता है next is helical gear have their teeth helical gear को जो टीथ होता है वो कैसा होता है helical gear तो helical gear का जो axis है shaft का जो axis है वो parallel होता है to helical gear used for parallel shaft drive they have teeth inclined to the axis teeth जो है वो इस axis पे inclined रहता है कुछ यह इसका axis है तो इस तीथ जो है वो इसका इनक्लाइन है हिंस for the same width their teeth are longer than the spur gear and have higher load carrying capacity अगर inclined है तो load carrying capacity ज्यादा होगा अगर वो straight है parallel to the shaft axis तो load carrying capacity कम होगा और ऐसा कर रहने से inclined रहने से क्या होगा contact ratio आपको ज्यादा होगा contact ratio अगर इसमें ज्यादा है इसका मतलब वो quieter operation होगा they operate smoother and quieter than the spur gear their precision rating is good they are recommended for very high speed and load thus these gear find wide application in automobile gearbox their efficiency is slightly lower than the spur gear efficiency which is inclined that means wear का chance से ज्यादा हो जाता है the helix angle also introduces axial thrust on the shaft axial thrust helix चोकि वो inclined है that means वो helix angle जो होता है वो कुछ axial thrust को भी sustain कर सकता है 283 helical gear have their teeth inclined to the wheel ring next question which of the false statement about involved gear involved gear के case में कौन सा false statement है अब अब भी देख चुके थे involved gear profile के case में pressure angle जो होता हो constant होता है लेकिन आपका cycloidal में क्या होता है प्रेशर आंगल आपको चेंज करता है starting में आपका maximum रहता है pitch point पे 0 रहता है और फिर end of engagement में आपका maximum रहता है लेकिन involved में pressure angle जो होता है और constant रहता है तो यहाँ पर बोलता है pressure angle varies from 0 at the pitch point and maximum at the end of the commencement यह तो होता है आपका किसमें cycle idle में involved में क्या होता है involved में इसका बहलू constant होता है that means the fourth statement is the option number a next the center distance between the involved gear is a function of base circle radius of the meeting gear and pressure angle यह question पहले भी distance किये थे center distance between the involved gear is a function of base circle radius and pressure angle कैसे वो थोड़ा से देख लीजिए यह base circle और यह इस gear का base circle इसका center यहाँ पर और इसका center यहाँ पर center distance यहाँ से यहाँ तक पूरा center distance that way हम कह सकते हैं कि this is the base circle radius rb2 is equal to rp2 pitch circle radius का cos phi cos phi rp2 cos phi is equal to rb2 rp2 cos phi is equal to rb2 तो यहाँ से rp2 हम निकाल लेंगे rb2 by cos phi rp2 is equal to rb2 by cos phi तो यहाँ से यहाँ तक को distance मिल गया next यहाँ पर भी यह जो distance है वो मिलेगा rp1 is equal to rb1 by cos phi तो total distance यहाँ से यहाँ तक rp1 plus rp2 rp1 plus rp2 is equal to rb2 by cos phi plus rb1 by cos phi मतलब base circle radius और cos phi मतलब pressure angle का function होता है आपका center distance total center center distance तो हम से यह पूछा गया है इदा center distance between the involved gear is a function of base circle radius of the mating gear and the pressure angle next question 286 best profile to obtain resistance against where resistance against where के लिए base profile जो हो 14.5 degree full depth involved यह याद रखिया 14.5 degree full depth involved next for a given total arc length arc of action the work wasted in the form of friction work wasted in the form of friction is least मतलब friction में जो वेस्ट होगा वो कम होगा कब जब आपका arc of approach और arc of recess दोनों equal होगा तब जितना arc of path of approach और path of recess दोनों जब equal होगा तब के case में आपका जो work wasted in the friction वो minimum होगा यह arc of contact जब पढ़ा रहे थे path of contact और arc of contact जब पढ़ा है तो उसमें बताया गया था कि arc of recess क्या होथा और arc of approach क्या होथा तो arc of approach अगर arc of recess के बराबर है के बराबर है तो उस वक्त आपका जो work wasted in the form of friction वो लिस्ट होगा यह आपको ध्यान में रखना है एक दो question और भी ध्यान में रखना है efficiency of the warm and warm will warm and warm will के case में जो efficiency होगा होगा 1 minus sin 5 divided by 1 plus sin 5 5 with the pressure angle फ्रिक्शन एंगल फ्रिक्शन एंगल फ्रिक्शन एंगल फ्रिक्शन एंगल spiral gear case में यहाँ पर alpha with the helix angle and 5 with the pressure angle तो इसका maximum efficiency spiral gear के केस में हम लोग यह discuss कर चुके थे 1 plus cos alpha plus 5 divided by 1 plus cos alpha minus 5 यह भी यह dices पहले किये थे हम लोग तो इसको दार्रिक्शन एंगल याद रखिए इसको derivation में जाने जोगत नहीं है warm will के case में 1 minus sin 5 divided by 1 plus sin 5 spiral gear case में 1 plus cos alpha plus 5 divided by 1 plus cos alpha minus 5